नमस्कार, बातें करते हैं कुछ नेपाल के सियासी घमासान की। सबसे पहले तो दोस्तों, नेपाल की कुछ मीडियाओं से समाचार आ रहे हैं कि नेपाल के राजा राजा ज्ञानेंद्र भारत के प्रधानमंत्री मोदी से मिले और कुछ मीडियाओं का कहना है कि मिलने जाएँगे। नेपाली राजा ज्ञानेंद्र शाह प्रधानमंत्री मोदी को मिलेंगे, इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। लेकिन नेपाली समाचारों की माने तो प्रधानमंत्री मोदी और नेपाली किंग ज्ञानेंद्र के बीच में गुपचुप रूप से मुलाकात हुई है। इस पर हमारी राय ये है कि ये समाचार नेपाली मीडिया द्वारा झूठ हो सकता है। प्रधानमंत्री मोदी और नेपाली किंग के बीच में किसी प्रकार की कोई मुलाकात नहीं हुई। यदि आगे संसद विघटन पर नेपाल सुप्रीम कोर्ट में जो रिट दायर हुए थे, उनमें 12 रिटों पर आज सुनवाई हो रही है। जस्टिस सुरेंद्र शमशेर राणा ये सुनवाई करेंगे। इन समूह की मीटिंग में प्रधानमंत्री ओली को अध्यक्ष पद से हटाने की बात हुई है और माधव नेपाल को नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी का नया अध्यक्ष बनाने की बात हुई है। माधव नेपाल का नाम झलनाथ खनाल ने पारित किया। कृष्ण बहादुर मेहरा को अस्थायी कमेटी के सदस्य बनाने पर बात हुई। अब आगे इन सारे घटनाक्रमों को देखते हुए एक चीज का पता लग रहा है कि प्रधानमंत्री ओली नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी को तोड़ना चाहते हैं और प्रचंड समूह नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी की एकता को बरकरार रखना चाहते हैं। इधर बागमती प्रदेश में मुख्यमंत्री डोरमणि पौड्याल की सीट को भी खतरा हो चुका है। उनकी सरकार अल्पमत में आ चुकी है। डोरमणि पौड्याल को अपनी सरकार बागमती प्रदेश में बरकरार रखने के लिए छप्पन सीटों की आवश्यकता है। नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी की टोटल 80 सांसद हैं, 22 सांसद कांग्रेस पार्टी के हैं। नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी की 80 सांसदों में 46 सांसद प्रचंड एंड पार्टी के हैं, जो कि डोरमणि पौडेल से अपना समर्थन वापस ले सकते हैं, जिससे कि प्रदेश दो नंबर की सरकार गिर जाएगी। हालाँकि डोरमणि पौडेल कांग्रेस से समर्थन लेना चाहते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी का समर्थन डोरमणि पौडेल को जाए यह संभव नहीं दिख रहा है। और यदि डोरमणि पौडेल का समर्थन कांग्रेस पार्टी नहीं करती है और प्रचंड एंड पार्टी के सांसद अपना हाथ खींच लेते हैं तो डोरमणि पौडेल की सरकार प्रदेश दो से गिर जाएगी। इधर जनता समाजवादी पार्टी पूरे देश में संसद विघटन पर विरोध प्रदर्शन कर रही है। उधर नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी ने सातों प्रदेशों में अपने सभी कार्यकर्ताओं को इकट्ठा किया है। सातों प्रदेशों में अपने कार्यकर्ताओं को इकट्ठा करने वाले ओली एंड पार्टी के लोग हैं। इधर चाइनीज़ हाओ यांग की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी से मुलाकात की और देश में फैल रहे असंतोष पर चिंता ज़ाहिर की।